हाँ हलो मैं डॉक्टर फाजी नवीद हेड डिपार्टमेंट ओफ उर्दू मौलाना आजार कॉलेज और अंगबाद आज हम जिस टॉपिक के तहट बात करेंगे वो है घजल का सफ़र मैं ये पूरे लेक्चर को साधी जबान में पेश करना चाहता हूँ इसलिए कि मैं उर्दू का हूँ और मेरी उर्दू जो है बहुत गाड़ी है जो सब के समझ में नहीं आएगी और यहाँ पर जो है ऐसे लोग भी है जो उर्दू नहीं जानते लेकिन वो घजल के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं एक मिक्स जबान का यहाँ पर इस्तेमाल करूँगा इंगलिश, मराठी, हिंदी, गुर्दू एक मिक्स जबान का तो इसलिए जबान की कॉलेटी या जबान के मियार पर मुझे ना परखा जाए तो गजल जो है आज हमारा टॉपिक है गजल का सफ़द गजल एक बहुत मशूर और फेमस सिंफ रही है उर्दू की ये इतनी मगबूल और हर दिल अजीज रही है कि हर जमाने में इसको पसंद दीरगी की निगाह से देखा गया है इसको लाइक किया गया है हर दोर में और जब भी हम अर्दू जबान की बात करते हैं या अर्दू के मुतालख सुनते हैं तो सबसे पहले हमारा जहन हमारा दिमाग शायरी की तरफ जाता है और शायरी जो है वो शायरी में भी अर्दू घजल की तरफ हमारा जहन जाता है हाला के अर्दू शायरी में कई असनाफ हैं अर्दू पोईटरी की बहुत सारे टाइप है उसमों वराइटीज है जैसा खसीदा, मस्नवी, मर्सिया, नज, रुबाई, वासुख लेकिन जितनी मखबुलियत, जितनी पॉपुलरेटी और जितनी चाहत गजल को मिली वो अर्दू के किसी और सिंफ को नहीं हासिल कर से इस अर्दू गजल पर बहुत सारे एतिराजाद भी हुए है, इसको काफिर सिंफ सुखन भी कहा गया है, इसलिए कि इसमें रेज़ा ख्याली, यानि ख्यालाद बिकरे हुए होते हैं, रेज़ा ख्याली होती है, इसलिए इसको काफिर सिन्फे सुखन भी कहा गया है। लेकिन अपनी इन्ही खूबियों की बुनापर, अपनी इन्ही औसाफ की बुनापर, अपनी इसी खुसुसियात की बिनापर, ये सिन्फ बारगाह से लेकर खानखा तक अपना सिक्का जमाती आई है। और मुशायरों की सफ़े उलटना इसका एक अधना सा करिशमा रहा है मुशायरे की महफिल में इसका रंग खूब जमता है हवालियों की महफिल में भी गजल बहुत पसंद की जाती है और इसकी जादू बयानी का असर बहुती दिल फरेब होता है गजल की महफिलों में भी गजल पर राग जो है बहुत खुब जश्टे है और बासुरी की लाई तो इस पर जादू का काम करती है तो ये गजल ऐसी सिल्फ सुखन है जिसको बहुत ज़्यादा जो है मगबुलियत और पॉपलरेटी मिली है आज हम उसी गजल के मुतलिफ जो है जानने की कोशिश करेंगे गुफतकू करेंगे डिस्कुशन करेंगे और इसी के मुतलिफ जो है हम बात सीथ करेंगे गजल का सपर के उन्वाद से तो सबसे पहले हम देखते हैं कि गजल क्या है What is गजल गजल के लगवी माने देखेंगे अगर पार्शी में गजल के माने देखेंगे तो यह अरभी जबान का लफज है और इसके माने हैं औरतों से बाते करना या औरतों के मुतालिख बाते करना यानि जब शायर अपनी महबूबा अपनी प्रेमी का के मुटालिख अपने जज़वात अपने एहसासात को पेश करता है और जो कहफियते उस पर गुजर रही है उसको उसका इजहरे ख्याल करता है उसे गजल कहते है गजल में महबूबा के साथ हिजरों विसाल है यानि जुदाई भी है और मिलन भी है जुदाई की कैफियत और उसके जज़बाद उसके एहसासाथ अलग होते हैं और हिजर के कैफियत उसके एसासाथ, उसका दरड, उसका गम, उसका रंज, उसकी हसरत, एक अलग चीज़ होती है और इन तमाम का जो है अजहार, गजल में किया जाता है इसलिए इसका मानए है ओड़ों से बाते करना या ओड़ों के मुतालिग बाते करना गजल में हुस्न, इश्ख और मुहबब यानि रोमेंस ये तीन चीज़ों को कॉम्बिनेशन होता है और ये तीन चीज़ा गजल के जो भी कोई भी मौज़ू हो चाहे वो सियासी ही मौज़ू क्यों नहों लेकिन पेराए इजहार जो होसन और इश्ख और मुहबबत से होना चाहिए तब ही वो गजल का शेर मखबूल होगा, मशूर होगा और फेमस होगा तो इस तरह से गजल के जो मानिय हमने बताए कि औरकों से बाते करना अपने महबूल के मुतालिक जो कुछ भी बाते हैं उसको कहने का जो है एक वज़ा ये भी है कि गजल लफ़ गजाला से निकला है और गजाला के जो मानिय हैं दिश्नरी में वो हिरन के हैं यानि एक तौजी है कि एक शिकारी शिकार के लिए गया है उसकी नजर एक हिरन पर पड़ती है और जैसी हिरन को इस बात का एहसास होता है इस बात की आहट मेसूस होती है कि शिकारी उसे शिकार करने को आ रहा है तो वो तेज रफतारी से अपनी जान बचाने के लिए दोड़ती है और उसी असना में शिकारी जो है वो तीर हाईरेन की तरफ छोड़ देता है और वो तीर उसकी कमर में पैवस्त हो जाता है तो जिस दर्द, जिस तड़प, जिस कसक, जिस मजलूमियत और जिस मासूमियत के साथ वो शिकारी के तरफ मासूमियत की निगा से देखती है ये जो पूरी सिच्वेशन है ये जो पूरी कैफियत है उसको घजल कहते है तो घजल में दर्द होता है कसक होती है खलिश होती है और इसलिए इसको घजल कहते है वौल एमद सुरूर कहते है कि बेरहाल ये जखमी घजला की खलिश है और इसमें गचुन बहुत बहुता है अब जो हुसन औ इश्ख है तो इश्ख जो है हकिकी भी हो सकता है यानि खुदा से बगवान से भी हो सकता है या पिर मजाजी भी हो सकता है यानि किसी इनसान से भी इश्ख हो सकता है इन तमाम जो है जजबात ये तमाम इनसानी एहसासाद को जिसमें पेश किया जाता है वो घजल है हुसन औ इश्ग का मौजू इसलिए भी एहम है कि ये एक यूनिवर्सल और गलोबल मौजू है इसका किसी एच से कोई तालुख नहीं हर उमर का जो है शखस इसमें यक्सा बराबर और इकुल दिल्चस्पी इकुल इंट्रेस्ट इसमें लेता है और इस पे इलाखे का भी कोई असर नहीं है यानि अगर वेस्टरन में ये पसंद किये जा रहा है जजबात हुसन औ इश्ग के रोमैंस के तो इंडिया में भी वही पसंद किये जाएंगे उसी हिद्द से पस्द किये जाएंगे सिर्लंका भी भी पैरेस में भी यानि दुनिया के किसी भी हिस्से में ये इकुल जो है इंट्रेस्ट की चीज़ है इसलिए खुसन औ इश्ग महवर है गजल का और गजल खुसन औ इश्ग के अतराफ ही जो है कही जाती है तो ये घजल है अब घजल के अज़ा तरकी भी है घजल के तीन अज़ा है एक अप्या दूसरा रदीफ अब तीसरा बहर इसको हम घजल के ऐलिमेंट्स या कम्पोनेंट्स भी कह सकते हैं खाप्या, रदीफ और बहर हम आवाज खाप्या के माइने के पीछे पीछे चलने के हम आवाज अलफास को खाप्या कहते हैं यानि सेम वाइस जिसमें आती है उसे खाप्या कहते हैं राइमिंग वर्ड्स और खाप्या जो है जरूरी है शायरी के लिए शेर के लिए अब शेर जो है दो मिसरों से मिलकर बनता है दो पंक्तियों से मिलकर बनता है उसको शेर कहते हैं पहला मिसरा को मिसरे पूला कहते हैं और दूसरे मिसरे को मिसरे सामी यानि परस्ट जो है पंक्ति और सेकंड पंक्ति ये दो ही लाइन में ये दो ही मिसरों में एक शेर्प में पूरा मुकमल ख्याल बेश करना पड़ता है इसके लिइे इसमें खाफिय का होना लाजमी है, खाफिया जैसा मैंने कहा कि सिमिलर अरफास को, हम आवाँ अलफास को खाफिया कहते है जैसे साहिल अब साहिल बिसमिल दिल, मन्जिल ये सिमिलर अलफा है इसलिए ये साहिल के खाफिय होंगे जो खाफिय है उसका जो आखरी हर्फ है यानि आखरी जो है अलफाबेट है उससे पहले का जो हर्फ है उससे पहले का जो अलफाबेट है यानि सिकन लास वो हर्फ रवी कहलाता है हर्फِ रवी पे खाफिय का ताइन होता है हर्फِ रवी जो है अगले खाफिय कैसे होंगे उसको जो है मताइन करता है उसको फिक्स करता है कि आने वाले खाफिय कैसे होंगे तो यहां पर हमने देखा कि लफ जो है साहिल खाफिय अगर हम लेते हैं तो ल, आखरी में ल है लाम और उससे पहले का जो हर्फ है वो है ह, यानि है और है के नीचे मात्रा है ई की जेर की मात्रा है अब जो भी अलफास खाफिय में आएंगे दूसरे अशारवे उसके हर्फ रवी पर यानि आखरी हर्फ से पहले हर्फ के नीचे जेर का या ई की मात्रा होना लाजमी है, जुरूरी है अगर वो नहीं होंगा तो खाफिय गलत होंगा वैसे ही साहिल का खाफिया दिल, मन्जिल, बिस्मिल, साहिल वगयरा होंगे इसी तरह जो है एक लफ है बादल बादल के आखरी में भी लाम है लेकिन वो साहिल का खाफिया इसलिए नहीं होसकता कि लाम से पहले जो हर्फ है लो से पहले जो हर्फ है वो दव है, यानि दाल है और दाल के उपर आ की मात्रा है इसलिए अब जो भी हर्फ आएंगे खाफिये में उसके हर्फ रवी यानि आखरी हर्फ से पहले हर्फ पर ओ की मात्रा यानि जबर होगा तो बादल के खाफियों होंगे काजल, आचल, कल, बेकल, मुसलसल इसी तरह एक लवज है देखिये खाफिया गुल गुल जो है उसका हर्फ रवी है लाम से पहले का हर्फ यानि गुल गाफ और गाफ पर पेश की अलामत है यानि ओ की मात्रा है तो अब जो भी अलफाज आएंगे इसके बाद खाफिये के तौर पर उस पर पेश की अलामत उ की मात्रा होना जुरूरी है यानि गुल, बुलबुल, सुम्बुल, काकुल वगएरा तो यह हुआ खाफिया और खाफिया चायरी के लिए जो है जुरूरी चीज समझा जाता है असातेजा ने इसकी हमेशा से पाबंदी की है अगर कोई शायर जो है खाफिये को दबल इस्तिमाल करता है एक की खाफिया दो बार इस्तिमाल करता है तो वो गल्दी है और उसे इता कहते हैं और इता की दो खिसमे है इता जली और इता खफी यानि दिल की बस्ती अजीब बस्ती है ये उजडने के बाद बस्ती है दिल की बस्ती अजीब बस्ती है ये उजडने के बाद बस्ती है तो यहाँ पर बस्ती बस्ती का दो बार इस्तेमाल हुआ है दोनों मिस्रों में इस्तेमाल हुआ है पहले पंती में बस्ती जो है बसने के मतादब वर्ब के तोरपर इस्तेमाल हुआ है और दूसरी बस्ती जो है वह उआ एक झाउन है एक नाम है जो बस्ती है फलानी बस्ती है तो इस तरह से जो है इता हो सकता है हाफिये की मिसाल इस तरह है घजल में कि देखिए घजल है एक मीर तकी मीर थी हस्ती अपनी हबाब कीसी है ये नुमाईश सराब कीसी है नाजुकी उसके लब की क्या कहिए पन्खडी एक गुलाब कीसी है बार बार उसके दर पे जाता हूँ हालत अपन इसनित्राब कीसी है मेर ननीम बाख आख़ों में सारी मस्ती शराब कीसी है तो ये घजल के चंद शेयर जो है मैंने यहाँ पर बतुर नमुना बतुर है एक्जामपल यहाँ पर पेश किए हैए और देखी आप किसी के नीचे जो है अंडर लाइन किया हुआ है ये ख़ब कशीदा जो अलफाज है जो अंडर लाइन किये हुए वर्ड्स है वो खाफिया है यहां पर हबाब, शराब, गुलाब, इस्तिराब और शराब ये खाफिये हैं तो उमीर है कि आपको खाफिया क्या है ये बात तो अच्छी तरह समझ में आई हुए अब देखते हैं हम रदीफ रदीफ जो है खाफिये के बाद आने वाले हर्फ या अलफाज को रदीफ कहते है खाफिये कि फौरण बात जो लवज, हर्फ या अलफाज आएंगे वो रदीफ कहलाएंगे यानि इसी गजल में देखिये किसी है, किसी है, किसी है ये बार बार आ रहा है, ये रदीफ है रदीफ का इंतिखाब शायद खुद करता है रदीफ के अलफास तबदील नहीं होते बलके वो जो है, पहले जो इस्तिमाल किये है वो ही हर मिसरे में, या हर खाफिये के बार वो ही मुसलसल इस्तिमाल होंगे और उनमें कोई तबदीली वाके नहीं होती शुरू से आखिर तक रदीफ के अलफास सेम होते हैं वही रहते हैं जैसा के मीर की घजल में देखिए हस्ती अपनी हुबाब कीसी है तो जो कीसी है जो है रदीफ है यह नुमाईश सराब कीसी है नाजों कि उसके लब्धी क्या कहिए पंक्री एक गुलाब कीसी है तो कीसी है ये रदीफ है रदीफ ऐसा इस्तेमाल होना चाहिए जो खाफिये के साथ पूरी तरह घुल मिल जाए हम आहंग हो जाए उनको एक दूसरे से अलग करना जो है मुश्किल हो जाए और ये समझ में ना आए कि ये रदीफ और खाफिये को जबरदस्ती मिलाया जा रहा है मिसाल के तर पर एक हसलत महानी का शेड़ देखिये कि चुपते चुपते चुपके चुपके रात दिन आसू बहाना याद है हम तो अब तक आशिकी का वो जमाना याद है बहाना और जमाना खाफिय है याद है याद है रदीव है हसरत मुहानी ने इस तरह से खाफिया और रदीव को मिला दिया है कि बहाना किसी किसी के बहाने हमको मुद्द तो याद रहते है कोई कोई जमाना ऐसा रहता है जो मुद्द तो तो याद रहता है तो ये जो जमाना और बहाना के साथ याद है कि जो रदीफ मिला दी है वो शायर का कमाल है और शायर अपने कमाल दिखाने के लिए ऐसी रदीफों का इस्तिमाल करते हैं रदीफे जो है छोटी भी होती है और बड़ी भी होती है बड़ी और शोरा जो है शायर अपनी अपना कमाल दिखाने के लिए अपना फन दिखाने के लिए अपना आर्प दिखाने के लिए लंबी लंबी रदीफों का भी इस्तिमाल करते हैं मिलके रहेंगे बन के कली बन के सबा बावे वपा मे इस शेर में रहें और करें खाफिया है रहें और करें खाफिया है गे बनके कली बनके सबा बागे वफा में ये जो है रदीफ है और एक लंबी रदीफ का जो है इस्तेमाल मजरु सुल्तान पूरी में जो है किया है और ये रदीफ जो है गजल का लाजमी उनसर तो नहीं है ये मस्थ नहीं है ये नहीं भी हो सकती है गजल में ऐसी गजल जिसमें रदीफ नहीं होती उसको गैर मुरदब गजल कहते है गैर मुरदब गजल लेकिन जहां तक असातेजा का तालुक है उन्होंने हमेशा से रदीफ ही को इस्तेमाल किया है और वो खाफिये के साथ रदीफ का भी इस्तेमाल करते वे आए है लेकिन हमें वेर मुरदफ घजलों की भी जो है मिसाले मिल जाती है अब तीसरा जो जूज है वो है बहर बहर को मराठी में चाल केते हैं और अंगलिश में मीटर ये मस्ट है शायरी के लिए शेर के लिए ये जुरूरी है लाजमी है इसके बगएर शायरी हो नहीं सकती नसर और नजम यानि पोईटरी और प्रोज में अगर कुछ पर्ख है अगर कुछ डिफरंस है तो वो सिर्फ और सिर्फ बहर का है नसर में बहर नहीं होती और बगर बहर के शायरी हो नहीं सकती तो बहर जो है शायरी के लिए बहुत जुरूरी है बहर छोटी भी हो सकती है और बड़ी भी इसलिए हमें कुछ अशार जो है छोटे नजर आती हैं मसलां इधर रहे गई या उधर रहे गई इधर रहे गई या उधर रहे गई वफा की शिकायत मगर रहे गई देखी शार कहा है कि रिंद जननत में जाबी चुके वाइज महतर में रहे गई यह जो है निजामी कानपूरी का शेयर है इसके बरखिलाफ बाश शायर बड़ी बड़ी रदीपूर को भी इस्तेमाल करते है मसलनी शेयर देखिए कि निगाहें मिलाकर बदल जाने वाले निगाहें मिलाकर बदल जाने वाले मुझे तुछ से कोई शिकायत नहीं है यह दुनिया बड़ी संदिल है यहाँ पर किसी को किसी से मुखवत नहीं है या फिर मीर का शेर देखिए कि पत्ता बूता बूता हाल हमारा जाने है पत्ता बूता बूता हाल हमारा जाने है जाने न जाने गुल ही न जाने बाखत सारा जाने है या फिर बहादरु़र शाध साभर का देखिये शेर के सफर आदमी उसको ना जानियेगा जिससे आईश में याद खुदा न रही और जिसे तैश में खुदा न रहा इस तरहा घजल के अज़जा तरकीवी में जो है खाफिया, रदीफ और बहर ये खजल के अज़जा तरकीवी है और ये जो है तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन खाफिया, रदीव, बहर ये तीन चीज़ों को कॉम्बिनेशन ये बड़ा कमाल को कॉम्बिनेशन इससे बड़े से बड़ा काम लिया जा सकता है ये इनसान के जजबात और एहसासाद को कंट्रोल कर सकता है ये किसी के जजबात को एक सा उभार सकता है और इससे वो काम भी लिया गया है हमने देखा कि जंग आजादी में जो है शोरा ने बड़े जोश औ वलवलो के अशार कहे हैं कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना वाज़ोय खातिल में है तो इस तरह के जो जजबात को उभारने का काम है कि तीन चीजों के कॉम्बिनेशन से जो है हो सकता है इस से पास्ट में माजी में बहुत ज्यादा जो है जंगे भी जीती गई है एक ऐसा भी हुआ है कि एक बहुत ज्यादा ताकतवर जो है हुकुमत एक कमदोर हुकुमत को जो है उसे बार बार हार रही थी वजद अज्याफ की गई हारने की तो पता चला कि वहां के शोरा जो है वहां के शायर जो है वोग वलवला अंग्रेज जो है अशार कहते थे और वहां की जो मासिस है वहां की जो अवाम है उनको जजबात को जो है वो बढ़का देते थे और वो सर पर कफन बांद कर निकल जा तो जो ताखत पर हुकमत थी उन्होंने कामियाभी बिलने के बाद उस हुकमत में सबसे पहले ये इलाम किया कि वहां के शायरों को खतल कर दिया जाए यहां पर कोई शायर नहीं रहना चाहिए अफला तुन ने भी जो है अपनी जो खयाली डیमोकरेसी बनाया थो निया आइडियल डेमोकरेसी जो अपनी बनाया था उसमें सबस्केवाइरों को बाहर कर दिया भी इसलिए कि वह जानता था शायर शेर जो है एक पावर्फुल वेपन का काम करता है बहुत खतरनाख वेपन है ये ये तीन चीजों को कॉम्बिनेशन अगर इसको सही तरीखे से इस्तेमाल कर लिया जाए तो और हम जो वेस्टरंग इस्टरंग माइन रखते हैं हमारा जो मश्रीकी जहन है तो हमारा जहन ही की तरबियत ही इस तरह से हुई भी है जिसमें जो है ये तीन चीजों के कॉम्बिनेशन से हमारे जज़बात हमारे इहसासात और हमारा दिमार जो है इसको खुबूल करता है इसके असरात को खुबूल करता है इसमें जो है खाफिया बहर वो बिसाद बिचान खाफिया इसमें तकरार पैदा करता है और रदीफ इसमें एक खिसम की मौसिख्कियत रिनायत और रिधम लाने का काम करती है और यही वज़ा है कि अशार हमको पसंद आते हैं और हम उनसे मतासिर होते हैं घजल अब यह तो हो गए घजल की अज़ाय तरकीवी अब हम देखते हैं कि घजल की हैर यानि फॉर्म आफ घजल घजल का इस्ट्रक्चर घजल किस नहज़ पर किस टाइप से लिखी जाती है तो घजल का जो पहला शेर है उसको मतला कहते है मतला जो है यह अरबी जबान का लफज है इसके माइनी है निकलने की जगा तुलू होने की जगा यानि सूरज जहां आसमान से तुलू होता है उस जगा को या चांद जहां से तुलू होता है वहाँ से निकलने वाली जो जगा है उसको मतला कहते हैं यहां पर घजल की शुरुआत हो रही है इसलिए उसको मतला कहते हैं मतले में दोनों मिसरों में यानि दोनों पंक्तियों में खाफिया और रदीफ होते हैं यानि अगर दोनों मिसरों में खाफिया और रदीफ हो तो ही उसे मतला कहा जाता है तो घजल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरों में खाफिया रदीफ होते हैं यह मतला कहलाता है मतला एक भी हो सकता है एक से ज्यादा भी मतले हो सकती है अगर एक से ज्यादा मतला है तो उसको जो है एक के बाद एक लिखा जाएगा और जो दूसरा मतला है उसको हुसने मतला या जेवे मतला कहते हैं मिसाल के तोर पर जिगर मुरादाबादी के शेयर ले लीजिए के एक लवज महबत का इतना सा फसाना है एक लवज महबत का इतना सा फसाना है सिमते तो दिले आशिख पहले तो जमाना है तो फसाना और जमाना ये दोनों मिसरों ने खाकी है हुसने मतला देखिए दूसरा मतला है क्या हुसन ने समझा है क्या इश्क ने जाना है क्या हुसन ने समझा है क्या इश्क ने जाना है हम खाक नशीनों की ठोकर में जमाना है तो जाना और जमाना दोनों मिसरों पर खापिया यानि एक मतला हुआ एक हुसन मतला हुआ अब गजल का जो सबसे बहतरीन और पसंदिद शेर होता है उसको बैतुल गजल या शाह बैट कहते है बैतुल गजल या शाह बैट का जो इनिसार है वो पढ़ने वाले या सुनने वाले के ओपर होता है किसी को गजल का एक शेर बहुत ज्यादा पसंद आए और किसी दूसरे शक्त को दूसरा पसंद आए तो इसका इन्हेसार पढ़ने या सुनने वाले पर होता है लेकिन अगर हम देखते हैं जिगर मुरादबादी की ये गजल जिसके हमने अभी दो शेर कहे है उसका अगर शाबद देखे तो उसका शाबद है कि ये इश्ख नहीं आसां बस इतना समझ लीजे ये इश्ख नहीं आसां बस इतना समझ लीजे एक आग का दरिया है और डूप के जाना है तो इस तरह जो है शाबद है और गजल के आखरी में जो लवज जो चीज़ है उसे मखता कहते है मखता भी जो है अरभी जबान का लवज है यानि कता होनी की जगा खत्म होनी की जगा यानि यहां पर गजल खत्म होती है डी इंड होती है अपने अख्तिताम को पहुंचती है और गजल का जो आकरी शेर है उसको मफ्ता कहते है अमुमन आम तोर पर गजल के आकरी शेर में शायर अपना तखलुस इस्तिमाल करता है तखलुस शायर के पेन नेम को कहते है अब ऐसा होता है कि शायर का नाम बड़ा होता है और वो गजल के वजन में बैट नहीं पाता इसलिए शायर अक्सर जो है तीन हर्फ ये चार हर्फ का तीन अल्फबेट ये चार अल्फबेट के जो है नाम रख लेती है जिसा गालिब, मीर, मजरू, मुमिन हलाके गालिब का नाम है असदुल्लाव खाम मुमिन का नाम है हकीम मुमिन का मुमिन जौक का नाम है शेख इबराहीं जौक लेकिन वो जौक ही इस्तेमाल करते है तो इस तरह से जो छोटा सा पेन ने होता है शायर का उससे तखलुस कहते है वो वजल के आखली शेर में जो है तकलिव का जहे इस्तमाल करता है जैसा काबा किस मुऊ से जाओँगे गालिक शर्म तुम को मगर नहीं आती या फिर मीर इन नीम बाँ आख़ों में सारी मस्ती शराग कीसी है या जहे किसी भी जौक कषयर ले सकते जिगर कर ले सकते पिर से कहना उसका बाहों में बाहे डाल कर और ये कहना उसका फिर बाहों में बाहे डाल कर मैं जिगर के वास्ते हूँ और जिगर मेरे लिए तो इस तरह से मखता होता है और मखते पे गजल का इक्तिताम अमल बना जाता है अब गजल खत्म हो जाती है गजल के अशार की तादा कम से कम पाँच होना चाहिए ज्यादा से ज्यादा की कोई खैद नहीं है लेकिन कहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा तेरा होना चाहिए और उसके बाद फिर मतला लाना चाहिए और फिर मतले के बाद अगर और भी अगर बढ़ानी है तो फिर उसके बाद और तेरा मिस्रे कर सकते है बैरहाल शायर को पावन नहीं किया जा सकता कि वो कितने उसमें अशार में अपनी घजल कहे वो तो खयाल है जैसे जैसे उसके खयाल आएगा वैसे वैसे उसके अशार होते जाएंगे तो अशार की तादा जो है पांच, साथ, नौ, तेरा ऐसी हो सकती है लेकिन ये कहते हैं कि जुफ्थ होना चाहिए और नमबर में होना चाहिए यानिया पांच, साथ, नौ, आठ, दस इसलिए कि ये होसनो इश्च से वाबस्ता है और होसनो इश्च के लिए हेज्र जो है माना जाता है क्योंकि मिलन को महबत नहीं है हिज्री की जुदाई की जो है और जुदाई को जो है वो और नमबर से ही कंसीडर किया जाता है इसलिए इसके जो है और नमबर होती है अब गजल की दो खिसमे होती है एक तो गजल गैर मसलसल गजल गैर मसलसल जो आम तर पर गजल होती है उसका हर शेफ मीनिंग के एतिबा से मुकमल होता है यानि उसको समझने के लिए किसी दूसरे शेर का दूसरे कपल का सहारा नहीं लेना पड़ता एक शेर में शायर बड़े से बड़ा ख्याल पेश कर देता है और ये मुकमल होता है मानवी एतिबार से और हर शेर दूसरे शेर से जुदा गाना होता है अगर घजल में पांच शेर है तो पांचो शेर का एक दूसरे से कोई जुड़े वे नहीं रहेंगे ये सब जुदा जुदा रहेंगे एक शेर जो है मां के तालुक से है एक शेर जो है अपनी महभूबा के तालुक से है एक शेर जो है उपर वाले के बगवान के अलग के तालुक से है खुदा के तालुक से है और एक शेर जो है जमाने की बहार के बारे में है तो अलग अलग जो है मौजू अलग अलग जो यह हो सकते है टॉपिक हो सकता है शेर का शेर आपस में जुदा गाना होते हैं। इनको घैर मुसल्सल शेर केते हैं। मुसल्सल शेर भी होते हैं। या तो वो खयाल के अतिबार से एक दूसरे से जुरे होई होते हैं। या फिर कोई जो है ख्याल को वो बढ़ाते हैं थोड़ा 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 बढ़ाते हैं ख्याल को एक्स्टेंड करते हैं उसकी तौसी होती है तो जो तौसी होती है वो कनेक्टेड होते है इस तरह जिस तरह से जंजीर की एक कड़ी दूसरी कड़ी से म इस तरह से घजल मुसलसल और घजल गैर मुसलसल ये दोनों चीजे है तो अब है घजल की जबान घजल बहुत ज्यादा जो है मुश्किल जबान या दकीर अलफास या कॉम्पलेक्स सिटी को पसंद नहीं करती इसमें जबान जाया है इसमें जो है सिटी होना चाहिए इसमें का दर्द होना चाहिए लेकिन अलफास जो है ऐसे ही होना चाहिए जो घजल की मुनासिवत को मल्हूज खातियर रख सके बहुत ज्यादा भारी भरकम आवास, अल्पास का इसमें इस्तेमाल नहीं किया जा सकता जो है जबान जो है आम सहले मुम्तेना सहले मुम्तेना में अगर शेयर होंगे तो वो बहुत ज्यादा जो है मश्यूर होगी, मागबूल होगी और उसको लोग पसंद करेंगे गजल एक ऐसी सिन्फे सुखन है शायरी की एक ऐसा ताइप है ऐसा परकार है जिसको हर किसी ने पसंद किया है और ऐसा कोई शायर नहीं है जिसने गजल ना कही हो इसलिए वजद ने कहा है रशीद आमस सिद्धिकी ने गजल को उर्दू शायरी की आबरू कहा है सिकंदर अली वजद कहते है कि वजद उर्दू की आबरू है गजल वजद उर्दू की आबरू है गजल ये नावाजश तेरे वतन की है उर्दू गजल के मुम्ताज शौरा में मीर, गालिब, मुमिन, जौख, दाख, अमीर, मीनाई, इखबाल, हस्रत, फानी, अजगर, जिगर और फैस के अलावा सैक्लों शामिल है हिंदुस्तान में गेर अर्दूदा लोग अर्दू को घजल की मारिफत से जानते हैं हवाली और बजम मौसिकी में गजल का राग खुब जमता है अर्दू की मखबूलियत पे गजल ने बड़ा किरदार अदा किया है, बड़ा रोल पिले किया है अर्दू की तरखी के लिए गजल में अब जो है हम गजल के फन के मतालिब बात करें यानि आर्ट ऑफ गजल गजल जो लिए और गजल जो पसंद की जाती है उसको लिखने के लिए किल्बियन की चीज़ों की जरूर को हम उसको किस तरह से पॉलिश कर सकते हैं, उसको किस तरह से स्टैंडर्ड और ऊंचा पहुचा सकती है तो वो आर्क जो है तो उसमें सबसे पहली जो शेर की खुबी है और घजल के लिए खास तोर पर जिस चीज़ की जुरूरत पड़ती है वो है एक्तिसार औ इजास जानी अपनी बात को कम से कम अलफाज में पेश किया जाए क्योंके जैसा मैंने बताया के शेर में सिर्फ दो मिसरे, दो लाइन, दो पंक्तिया होती है और उसी में शायर को बड़े से बढ़ा खयाल और जो भी वो बात करना चाहता है उसको मुकंमल करना पड़ता है सिर्फ दो मिसरों में और यह एक वहुष्गल काम है इसलिये यहाँ पर जो है अक्तिसार याने मुक्तिसर करना कम से कम करना अजास की जरूरत महसूस होती है और यहाँ पर घजल में जो है गहरा मतलब बयान करना घजल के शेर में वाकि कमाल है या पिर ताब नजारा नहीं आई ना क्या देखने दू और बन जाएंगे तस्वीर जो है रहा होंगे या ये इतना मुश्किल काम है दो मिस्रों में अपनी बात कहना कि इसका एहसास जो है गालिब जैसे शायर को भी हुआ गालिब जो अर्दू शायरी का इतना बड़ा शायर है उन्होंने भी गजल को मुश्किल सिन्ध समझा है वो कहते हैं कि बखदर शोख नहीं मुझको तंगनाए गजल बखदर शोख नहीं मुझको तंगनाए गजल कुछ और चाहिए गुसत मेरे बयां के लिए यानि मैं जो कुछ कहना चाहता हूँ मेरे जो ख्यालात है वो इतने ब्रॉड है वो इतने वाइड है वो इतने वसी हैं कि गजल के दो मिसरे में ये बयान नहीं हो सकते इसके लिए किसी और चीज़ किसी और सिल्फ की जो है ज़रूरत महसुस होगी तो गजल की एक खुबी जो है वो इक तसार वो इजासे दूसरी खुबी जो है वो रम्ज औ एमा है यानि शायर रम्ज जार पर्दे में रखकर बात कहता है साफ साफ नहीं कहता है बलके बात कहता है ब्रहना इखबाल कहते हैं कि ब्रहना हर्फ नगुस्तन कमाले गोयाईयस ब्रहना हर्फ नगुस्तन कमाले गोयाईयस यानि सीधी सीधी बात न कहना ही शायरी का कमाले अगर सीधी बात कर देंगे तो वो तो नसरमी भी हो सकती है पिर उसके लिए शेर की क्या जूबत है इसलिए शेर को पर्दे में रखकर ऐसी बाते बयान करना जो जो है सामने ना आए लेकिन पढ़ने वाले को समझ में आ जाए जब पर्दे के पीछे से पढ़ने या सुनने वाला उसका मतलब समझ लेता है तो उसको एक हिस्प की गुजर तो जाएगी तेरे बगएर भी लेकिन गुजर तो जाएगी तेरे बगएर भी लेकिन बहुत उदास बहुत बेकरार गुजरेगी क्या गुजरेगी यहाँ पर तो शायर ना भी नहीं लिया उस चीज़ का जिकरी नहीं किया लेकिन हम समझ रहे हैं कि जिन्दगी गुजर जाएगी, और ये जो है रम्ज औल एमा है वो शाइर परदे में अपनी बात कहता है, और सीधी सीधी बात नहीं कहता, जालिब देखिए है के इबने मर्यम हुआ करे कोई, इबने मर्यम हुआ करे कोई मेरे दुक्त दवा करे कोई यानि इसाँ अलिएसलाम जिजिस क्राइस को ये خوبी थी कि वो बीमारों को अच्छा कर देते थे वो मुर्दों को जिंदा कर देते थे तो घालिक कह रहे हैं कि मैं बीमार हूँ अगर मेरा Sev मुझे चैशा कर दे तो मैं समझूंगा कि उसके पास एसा की खुबी है तो जो है इबन मरियम हुआ करे कोई मेरे दुकी दवा करे कोई हला कि उन्होंने इसे बार ने ये भी कहा है कि बख रहा हूं जुनूमे क्या क्या कुछ कुछ ना समझे खुदा करे कोई बेरहाल ये जो है सीधी बात नहीं कहते हुए बात को पर्दे के पीछे से बयाड करना ये गजल की शेर की खुबी है और इसको रम्जो इमा कहते है गालिब कहते है कि हम महा हैं जहां से हम को भी हम महा हैं जहां से हम को भी खुद हमारी खबर नहीं होती रम्जव इमा जो है किनाया की खिसमे है और इसमें जो है अगर हमको ये कहना कहे कि शरीर बच्चा है तो रास्पना कहते हुए ये कहा जाए कि ये कोहता गर्दन है तो ये जो है रम्जव इमा है सागर निजामी को बहुत अच्छा शेयर यादा रहा देखे कि देना वो उसका सागरों में याद है निजाम देना वो उसका सागरों में याद है निजाम मू फेर के इधर को उधर को बढ़ा के हाथ तो ये जो है खुसन गरम्जो इमा है कि सीधी बात ना कहकर इशारों में बात की जाए एक चीज जो है गजल में एक और जो इहाम ये गजल की खुबी है पहले किसी जमाने ने इसको बहुत ज्यादा मुखबुलियत हासिल होई थी इहाम को इहाम में ये है कि ऐसे वर्ड या ऐसे लव्द का शेर में इस्तेमाल किया जाता है यूस किया जाता है जिसके दो मीनिंग है दो मानिय एक मानिय नजदी के है यानि मानिय खरीब के है और एक मानिय दूर के है यानि मानिय बैद और शायर की मुराद जो है वो मानिय बैद से है यानि उस शायर दूर के मानों से मुराद ले रहा है तो इसको इहाम कहते है तो इह याम बसते है तेरे साय में सब शेख और रहमन। अबाद तुजी से तो है घर गर दैर वर हरम का. तनि यहां पर बसने के डो मीनी है. बसते हैं, इस साय के डो मीनी है. साय के, एक तो साया सरफरस की है गारजियन और एक साया जो है वो शेड है धूप से बचने के लिए जो साया होता है तो यहाँ पर शायर ने जो है एक साया तो धूप की जीर है और दूसरा यह हिमायत और सरफरस की है, यहाँ दूसरे मानी शायर ने मुराद लिये है आलिम हूँ, इलम इश्क का, मैं करना हमसरी आलिम हूँ मैं, इलम इश्क का, करना हमसरी आँ अंदलीम, तु है पढ़ी, बोस्ता तलत यह साधी का शेर है यह शेर है इसमें जो है बोस्ता जो लवज इस्तिमाल किया है उसके दो माने है बुलबुल से कहता है शायर तु बाख के बाहर की दुनिया से वाकित नहीं है तु जो है बाख की ही बातों को जानती है बाख के बाहर की दुनिया का तुझे कुछ भी इल्म नहीं है जबके मैं तमाम दुनिया की बातों को जानता हूँ बोस्ता के जो मानिय है वो बाख के हैं एक मानिय और दूसरे मानिय फार्सी के एक मशूर शायर है साधी शीराजी उनकी किताब जो बहुत मुखबूल है उसका नाम है बोस्ता तो यहाँ पर शायर तुपड़ी है बोस्ता तलक से मुराद वो साधी की किताब का है तो इस तरह से दो डॉबल मिलिंग वरड का जो है शायर इस्तिमाल करता है और शेयर देखिये कि शमा की मानिय हम इस बस में शमा की मानिन हम इस बज में चश्म नमा आए थे दामने तर चले इसमें दामने तर यानि गुनाहगार है तो ये इहाम जो है एक खूबी है शेर की और एक बहुत बड़ी खूबी इसको समझा जाता था और बड़े से बड़े शायरों ने इहाम को इस्तेमाल किया है इहाम के बाद जो एक खूबी है शेर की वो है खुसन अदा खुसन अदा यानि अपनी बाद को बहुत खूबसूर्थी से सलीखे से, खरीने से, बड़ी अदब से बयान करना अपनी बात को इस तरह बयान करना कि सामने वाले को दिल खुश हो जाए ये अर्मी जबान का लफज है इसके लुगमी माईने है हख उतारना और फार्सी जबान में लुगमी माईने है नाज, अन्दाज, रम्ज, इशारा इस तरह में हुसन अदा से मुराज अपनी बात को अच्छी खुबी के साथ बयान करना है शेर देखिए मौलाना हर्मताफ हुसेन हली ने हुसन बयान के वज़ाद करते लिखते है कि हो सकता है कि जो बात खायल के मूँ से निकले वो सामे के दिल में इस तरह उतर जाए कि इसको ये शुबह हो कि ये बात पहले से मेरे जहन में थी ऐसी बात करना चाहिए कि मालुम हो कि देखना तक्रीर की लज़त कि जो उसने कहा देखना तक्रीर की लज़त कि जो उसने कहा मैंने ये जाना के गोया ये भी मेरे दिल में है ये जो है खुसन अदा है बहुत खुबसूरती के साथ अपनी बात बयान करना शेर देखे अल्ला रे जिसमे यार की खुबी के खुब खुब अल्ला रे जिसमे यार की खुबी के खुब खुब जो है रंगीनियों में डूब गया पैरहन तमाम तो गुजर जाता हूँ हस्ता खेलता मौजे हवादिस से गुजर जाता हूँ हस्ता खेलता मौजे हवादिस से अगर नाकामिया हो अगर आसानिया हो जिन्दगी दुश्वार हो जाए حسنِ عدہ के लिए जरूरी है किलाब X-EB से पाक होना चाहिए देखे गालिब कि आपके पाउं के मीचे दिल है आपके पाउं के नीचे दिल है एक जरा आपको जहमत हो गी या फिर जुरत आमोज मेरी ताब सुखन है मुझको जुरत आमोज मेरी ताबे सुखन है मुझको शिक्वा अल्लाह से खाकम बदहम है मुझको तो इस तरह से जो है शायर अगरचे खुदा से शिक्वा कर रहा है इस चेर में इखबाल को शिर है लेकिन खाकम बदहम यानि मेरे मूँ में मिट्टी पड़े कहकर जो है अपनी गलती को तसलीम भी कर रहा है और यही जो है उसने अदा है घजल का जो फन है उसमें और भी चीज़े हैं जो है एक तगजल है तगजल के माइने है घजल कहना जानी इसमें वो कैफियत जो हीरन वाली थी मैंने अप्तिदा में स्टार्ट में बताया था कि हीरन की कैफियत जिसमें जो है एक दर्द एक कसक और एक खलिश होती है वो अगर सिच्वेशन है वो चीज़ अगर शेर में है तो उसको तगजल कहते है शायरी की खूबियों में तगजल यानि इसमें आशिकाना अंदाज में अपने जजबात का इजहार करना है मिर्जा गालिब कहते है कि उनके देखे से जो आजाती है मुपे रौनक उनके देखे से जो आजाती है मुपे रौनक वो समझते हैं कि बीमार का हाल अच्छा है या फिर जब नाम तेरा लीजिए चश्म भरावे जब नाम तेरा लीजिए तब चश्म भरावे इस जिन्दगी करने को कहां से जिगर आदे या यूँ जिन्दगी गुजार रहा हूँ तेरे बगएर जिगर मुनादबा जी यूँ जिन्दगी गुजार रहा हूँ तेरे बगएर जैसे कोई गुनाह किये जा रहा हो मैं इन अशार में शायर अपने महबूब से बाते करता है या अपने महबूब की बाते करता है इसे तगजल कहते हैं अगर तगजल में कोई भी शदीद जजबा जो है काम नहीं आता इसमें कोई भी चीज बयान अगर दर्द बयान किया जा रहा है तो दर्द हद से ज्यादा नहो बलके एक खली शोर एक चुबन के तोर पर इसको पेश किया जाए क्योंकि तगजल में किसी भी चीज़ की ज्यादती किसी भी चीज़ की बड़ोतरी को तगजल खुबूल नहीं करता इसमें एक दर्तमाना कैफियत और सुलगने और मुतिदिल कैफियत होना चाहिए गम निशाद यानि खुशी और गम में शिद्दत तगजल को मज्रू कर दिये तगजल की बनिया इश्ख और मुखबत है जो अलफास जजबात के दाखली अहंग के लिए मौज़ होते है वही अलफास तगजल के लिए काराम साबित होते है तगजल के लिए ये जुरूए है श़र्ट झे के बुलाना हमारा मुबार्ण," मुबार्ण," पुलाना हमारा मुबार्ण," मुबार्ण," मगर शर्त यह है ना याद आईएगा इसमें एक मिनट मेरे को आप नजर आ रहे कि इसमें कमेंट बगएर कुछ भी नजर नहीं आ रहे कमेंट तो नहीं नजर आ रहे बुलाना हमारा मुबारक मुबारक मगर शर्क ये है ना याद आईया याद आईयेगा या गालिब का तेरे वादे पे जिये हम तो ये जान खूब जाना तेरे वादे पी जीए हम तो ये जान जूट जाना कि खुशी से मरना जाते अगर एतिबार होता या फिर जो है मुस्तफा जाइदी का शेर देखिए कि इनी पत्थरों पर चल कर आ सको तो आओ तो इनी पत्थरों पर चल कर आ सको तो आओ मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशा नहीं है या पिर तुस्से बिछड़कर जिन्दा हूँ तुस्से बिछड़कर जिन्दा हूँ यार बहुत शर्मिन्दा हूँ तो इफ्तिकार इमाम जो है मैं भी आना चाहिए नो तो इफ्तिकार इमाम का ये शेर था अब उसका एक जो है एक और खुबी जो वजल में होती है वो है मजास मजास हर एक लफ्स के एक हकिकी माने होती है तैनि एक ओरिजिनल मीनिंग होती है जिसके लिए वो रखा गया है जिसके लिए वो नाम रखा गया है लेकिन अगर उसको उसके हकिकी माने के अलावा मुराद लिए जाएं तो उसे मजास कहते हैं मिसाल के तौर पर फूल ढालों के चमकने लगे तलवार के फल फूल ढालों के चमकने लगे तलवार के फल मरने वालों को नजर आने लगी शकले अजल यहाँ पर जो फूल और फल का इस्तेमाल किया है आम तोर पर फूल जो है हम फलावर को कहते हैं उसको उस पर और तलवार जो धार है उसको फल कहते है ये मानों में इस्तिमाल किया है नक्ष निगारी के फूल के तोर पर इस्तिमाल किया है नक्ष निगार को और तलवार की तेजी को जो है फल के तोर पर इस्तिमाल किया है तो यह जो है यहाँ पर मजाज है मजाज के अलावा जो है शेर की खुबी और है दाखलियत और खारीजियत दाखलियत और खारीजियत यानि शायर के एक अंदर की दुनिया है और एक बाहर की दुनिया अगर वो अपने अंदर की दुनिया यानि अपने जजबात अपने एहसासाद अपने तजरुबात अपने एक्सपरिमेंट अपने मुशाहदात को अगर शेर में पेश कर रहा है तो वो दाखिलियत है और या फिर अपने से से जो हुआ से खमसा से जो चीजे देख रहा है वो देखकर सुन सुन कर या चखकर जो कुछ कर रहा है मुशायदे के बुनिया पर या दुनिया में जो अतराफ में कल रहा है कोई दुनिया का जिकर कर रहा है तो वो है खारिजियत तो शायरी में एक आमद होता है और एक आवरुद आमद की जो शायरी है वो जो है अंदर से जो अपने अंदर की जो बात है दिल से जो बात निकलती है असर रखती है दिल से जो बात निकलती है असर रखती है पर नहीं ताखते परवाज मगर रखती है तो दाखलियत एक चीज़ है और एक जो है खारी जियत है तो याद उसकी इतनी खूम नहीं मीरवाजा दाखलियत का शेर देखिए कि याद उसकी इतनी खूम नहीं मीरवाजा नादान फिर वो जी से भुलाया ना जाएगा पासे नामू से इश्ख था वरना कितने आसू पलक तक आये थे। जिक्र जब छिड़ गया खयामत का बात पहुंची तेरी जवानी तक। एक मुद्दत से तेरी याद भी आई न हमें। मुद्दते गुजरी तेरी याद भी न आई न हमें। और हम भूल गए हों तुमें ऐसा भी नहीं। तो ये जो है दाखिलियत के अलपाज है और हारी जियत जो है यानि वो बाहर की दुनिया के मुतालब शायर बयान करता है मगालिब को शेर दीखिए कि वहाँ बालों में कंगी हो रही है खुम निकलता है यहां रगरग से खीच कर हमारा दम निकलता है है दोस्ती ये दाख का शेर है मुमिन का शेर देखिए है दोस्ती तो जानिबे दुश्मन न देखना जादू भरा हुआ है तुमारी निगाह में गालिब कहते हैं वफा कैसी कहां का वफा कैसी कहां का इश्ख जब सर पोड़ना ठहरा तो पिर ए संग दिल तेरही संगे आस्ता क्यों हो यप फिर अक्तर-ई-ल-ई-मान कहते हैं कि अब ये सोचा है कि पथर के सनम पूझू गा अब ये सोचा है कि पथर के सनम पूझू गा ताके घबराओं तो तकरा भी सकूँ मर भी सको इसके अलावा भी जो है शेर को खुबसुरत बनाने के लिए सनतो का इस्तेमाल होता है शेर को खुबसुरत बनाने के लिए सनतो का इस्तेमाल होता है जिन से शेर के खुबसुरत में इजाफर होता है यानि इसकी जो है खुबसूती बढ़ती है चुकि शायरी खुबसूरत इजहार का पन है इसलिए हुसन बयान की जो खदरे इसमे मौजुद होंगी वो उसकी जमालियत का हिस्सा होंगी चुनाचे शायरी में ऐसे पैराय का इजहार और असलूब बयान का इहतिमाम करना जो महज अदाय मतलब के लिए जूरूरी नहीं बलकि कलाम में मज़ीद हुसन और लताफर और मज़ीद मानी पैदा करे सनफ कहलाता है सनफों के जरिये शेर के तास्र पैदा होता है यह तास्र इस तरह कलाम की तद्जीन और शेर की बाद बढ़ादे के लिए कारगर होता है मगर महज सनफों को इस्तेमाल ही शायरी का मफसुत नहीं होता ऐसी शायरी लबजों के एक दिश्चस खेल से ज्यादा नहोगी मैं यहाँ पर कुड़ा रोगता हूँ लिए यह तो इसमें आना चाहिए है थोड़ा सा यह लीजिए और थोड़ा सा वो दिए यह प्रेजेंटेशन हटा देंजी इस इस तरह हटा देंजी तो इस तरह जो है सनफों को इस्तेमाल किया जाता है एक जो सबसे मशूर सनत है जिसको तज़भी कहते है यानि सिविली यानि एक चीज से दूसरी चीज को तज़भी देना तज़भी दी जाती है जैसे हम कहते है कि फूल जैसा ताजु की उसके लब की क्या कहिए पंकडी गुलाब की सी है यानि उसके लफ जो है गुलाब की पंखड़ियों की तरह है तो तजबी में तीन चीज़ें होते हैं मुशबा, मुशबा भी और वज़े तजबी यानि किस वज़े से तजबी दी जा रही है और किसको तजबी दी जा रही है और किससे तजबी दी जा रही है जैसा कि मैंने शेर कहा है कि नाजूकी उसके लब की क्या कहिए पंकड़ी एक गुलाब की सी है तो महभूब के लब को गुलाब की पंकड़ी से तजबी दी गई है नाजूकी की वज़ा से नाजूकी यानि लब इतने नाजूक है जिस तरह से एक गुलाब की पंकडी नाजब होती है तो तजबी के अशार है ये कि इसे जो है वजा तजबी के अलफ़ास होते है जैसा हमने उसमें देखें थे कीसी है नाजब की उसके लबड की कहे है पंकडी एक गुलाब कीसी है इसी तरह मानिन जैसे, मिसल, आसा, गोया, जैसी, बरंग, जिसान, की सूरत, बशकल, नमत, सा, सी, से, तरहा, वगरा वगरा जो है ये अलफाज जो है इस्तेमाल होते है तज़्वी में शमा की मानिन हम इस बज में चश्प नम आये थे दामाने तर चले तो इसमें बीट जो है जिन अलफाज से तज़्वी की शनाफ होती है इनमें चंड जो है हजबे जेल है तज़्वी देने की वज़ा समझ में आती है लेकिन इस्तियारा में जो है एक दूसरी सनत है जिसको इस्तियारा कहते है इस्तियारा में वज़ा नहीं समझ में आती बलके रास्त तोर पर उसको जो है वही कह दिया जाता है जैसा के गम का पहाड यानि पहाड है बहुत बड़ा गम है उसको गम का पहाड कहेंगे या पिर इतना गम इतना दर्द गहरा है जितना कि कुँवा होता है गम का कुवाँ ये जो है इस्तियारा है और अगर उस्मानियों पे शेर देखिए कि अगर उस्मानियों पे कोह गम तूता तो क्या गम है अगर उस्मानियों पे कोह गम तूता तो क्या गम है कि खुने सद हजार अंजुम से होती है सहर पैदा और ये एक शेर कि कहा शाहजादी ने सुन ऐ रफीख कहा शाहजादी ने सुन ऐ रफीच हुई मैं तो इस चाहे गम गरीच चाहे गम यानी गम का कुवा ये जो है इस्तियारा है एक है मजाज मुरसल मजाज मुरसल में लफ्स को दूसरे मानों में उसके हकी मानों के अलावा मजाजी मानों में इस्तेमाल किया जाता है कि इसके हकी वो मजाजी मानों में तज्रिवी के अलावा और कोई तालुक होता है मिसाल देखिए कि जब हाथ उसकी नब्स पे रखा तबीवने जब हाथ उसकी नब्स पे रखा तबीवने महसूस ये हुआ कि बदन में लगी है आग तो आग के मानी जलाने वाली चीज़ है लेकिन इस शेर में बदन में आग मजाजी मानों में इस्तेमाल हुआ है यहां बुखार को यहां बुखार जो टेंपरेचर रहता बॉडी टेंपरिचर बॉडी टेंपरिचर को उनोंने आग कहा है इसी तरह जो है एक लवज है कनाईया तो उसका मिसाल है कि इसलमे लवज या अलफाज में होता है जिनके लाजिम मानी मुराद हो और हकीकी मानी यानि दोनों मुराद है हाफिकी भी और मजाजी भी दोनों मुराद लिए जाए तो उसे तनाईया कहते है बायादे दोस्ता पहरो मुझे हिच्की लगी आने कभी मस्कूर जब होता है कुछ गुजरे जमाने का यहाँ पर जो लवज इस्तेमाल हुआ हिच्की तो एक माने है कि हमको हिच्की लग जाती है अगर कुछ गले में अटक जाए तो वो हिच्की लगती है और दूसरे माने जो है वो यह है कि जब कोई दोस्त हमारा हमको याद करता है तो उससे भी हमको हिच्की लगती है इस श सनात तल्मी जब शायर शेर में किसी तारिखी वाकिय का जिकर करता है और उसको उसके पूरी उसका पूरा पसमत ज़त उसका पूरा वाकिया जो है वो शेर पर आ जाए उसे तल्मी कहते है तल्मी से शेर में बूसक पैदा होती है शेर वो वाइड रेंज में हो जाता है इसलिए कि पूरा वाकिया जो माजी का है जो प्रेज़ेंट का जो भी वाकिया तारीखी वाकिया इस्टोरिकल इवन वो शेर का हिस्सा बन जाता है और जब तक हम उस पूरे वाके से वाक्ष नहीं होते हम शेर से लूड फंदो, शेर को एंजॉय नहीं कर सकते जैसे मिसाल के ने तौर पर शेर देखिए के बेखतर कूद पढ़ा आतीष नमरूद में इश्क बेखतर कूद पढ़ा आतीष नमरूद में इश्क अकल है जब तक कि कोई उस वाकित हो वो शेर से लुद्व अन्दोज नहीं हो स OPTA तो और यह जू है दूसरा शेर देखिये मैंने मजनु पे लड़खपण में असत मैंने मजनु पे लड़खपण में असत संग उठाया था किस सरयाद आया अब इस शेर में जब तक के लेला मजनू के खिस्से से वाकियत नहो तो ये शेर से शेर को हम enjoy नहीं कर सकते ये शेर के इचिक से हम लुट नहीं ले सकते एक और जो है सनत है शेर के fun art of poetry की एक और चीज़ है उसे कहते है सनत मरात नजीर जब कलाम में ऐसे अलफाज जमा कर लिए जाए कलेक कर लिए जाए ऐसे बहुत सारे words कलेक किये जाए जिनके मानी एक दूसरे के साथ एक निजबत में रखते हो एक connection है उनका आपस में मगर ये निजबत तजाद वो तकाबल के बजाए हो तो इसमें आपस में अपोजिट नहों एक किसम की वो हो तो ऐसे को मरात नजीर कहते हैं यानि कहां से लाउं सबर हजरत ऐयूब ऐसाखी कहां से लाउं सबर हजरत ऐयूब ऐसाखी खुम आएगा सुराही आएगी तब जाम आएगा तो खुम आएगा सुराही आएगी तब जाम आएगा या फिर नाज, अदा, आन, हया, घम्जा, करिश्मा, शूखी ले गया दिल को चुरा के कोई इन सातों में से इस शेर में नाज, अदा, आन, हया, घम्जा, करिश्मा, शूखी ये हुसन की खुसूसियात है और हुसन से वावस्ता है पहले शेर में खुम आएगा, सुरा ही आएगी, तब जाम आएगा ये सब वाइन, यानि शराद के लावाज मात का है तो इस तरह एक ही कैटगरी के, एक ही चीजों का इस्तिमाल किया जाए जिसमें कोई न कोई वाक्यत हो, तो वो मरातुन नजीर होगा एक है सजनते तजाहुले आरेपाना, यानि जान भूच कर अंजान बनना हुस्त में यादा होती है, कि वो सुनते है, समझते है, लेकि अंजान बन जाते है तो शायर जब ऐसा शेयर कहता है, जिसमें जान भूच कर अंजान बनने का है तो उसे तजाहुले आरेपाना कहते है, गालिप के शेयर देखिए, कि बेनियाजी, हद से गुजरी, बन्दा परवर कबता लग, हम कहेंगे हाले दिल, और आप फरमाएंगे, क्या, गालिप साब आप क्या कह रहे थे तो इस तरह से जो है, तजाहुले आरेपाना है, एक है सल्लति लफो नशर, लफ के माइने हैं लपेटना, और नशर के माइने हैं खोल देना, जाहिर करना, पब्लिश्ट कर देना, लफो नशर तो इसमें ये एक ऐसी सनथ है, जिसमें शायर पहले लाइन में, शेयर की पहले मिसरे में कुछ चीजों के नाम बताता है, कुछ चीजों के नाम पेश करता है और दूसरे मिश्रो में, उसी चीजों की मुनाज़बत से उसको खोल, इस तरक खोल देता है, कि उसका मतलब जो है 맞ा है, जैसा कि देखिए मिसाल, तेरे रुख्वसारों, खदमों, चश्म के है आशिक-दार, तेरे रुख्वसारों, चश्मों के है आशिक-दार, हैंने रुखसार, चश्म और आशिक, ये इसमें इस्तिभाल किये गए है अलपास, गुल जुदा, सर जुदा, नर्गीज बीमार जुदा, गुल जुदा, सर जुदा, नर्गीज बीमार जुदा, एक दूसरा शेर देखिए, एक सब आग, एक सब पानी, एक सब आग, एक सब पानी, दीदवो दिल अजाब है दोनो, दीदवो दिल अजाब है दोनो, पहले जो शेर मैंने कहा, उसकी तरतीब से बयान की गई है, उसकी मुनासिबत से दूसरे मिरसे में, रुफसार की मुनासिबत से गुल, यानि चेहरे को फूल कहा है, खत की मुनासिबत से सर, यानि बहुत मुचा और दलत रहता है, वो कहा है, और चशन की मुनासिबत से नर्गिस कहा है, और दूसरे मिशरे में दीदवो दिल कहा है, या पहले जो है दीदा लाया है और पिर अजाब लाया है दिल लाया है तो इस तरह से जो है ये तर्तीब नहीं हो जिसमें उसको गैर जो है मुरत्ब लफो नशर कहते हैं और एक जो है सादा सा लफो नशर है अब ये घजल के मौजवात है घजल में पहले हुसन और इश्क से वाबस्ता थी लेकिन फिर उसका दाइरा जो है बढ़ते गया और उसमें जो है तसवफ के अशार कहे जाने लगी मुतसवफाना शायरी की जाने लगी और फिर तसवफ के बाद जो है फलसफे ने अपनी जग फलसफे के बाद जो है नफसियात आई साइकलोजी भी इसमें आगी और फिर उसके बाद जो है पॉलिटिक्स भी इसमें आगी पॉलिटिकल ख्यालाद भी इसमें आगई है और फिर उसके बाद जो है आखरी में हयात उक नायनात के जो भी मौजवात है वो सब शेर का हिस् गजल में वो तमाम जो है पेश किये जाने लगे तो एतिराज करने वालों ने ये भी कहा है कि गजल तो हुसन औ इश्ख से ही वाबस्ता रही पहले जैसा मैंने कहा कि पहला इसका हुसन औ इश्ख था फिर तस्वज़ ने इसकी जगा ले ली फिर फलसफा उसमें आगए फिलोसफी फिर साइकलोजी नफसियात उसमें आगए थी और फिर सियासियात उसमें आगए पॉलिटिकल और हयात औ काइनात के तमाम मौजवाद जो है घजल ने अपने अंदर समेट लिये हैं इसलिए जगनातात आदात ने कहा है कि गमे दौरा गमे जाना का बदल है कि नहीं गमे दौरा गमे जाना का बदल है कि नहीं इसमें भी सोज सम्तबो ताब अजल है कि नहीं महफिले शेर में कल तक जो रही थी ममनू महफिले शेर में कल तक जो रही थी ममनू आज उस शूख कलामी का महल है के नहीं ऐ गजल को गब-े-महबूब समझने वाले ऐ गजल को गब-े-महबूब समझने वाले ये जो अब मैंने सुनाई है गजल है के नहीं इस तरह से जो है तमाम जो है मौजवाद गजल में आ गए है गजल हर खिसम के पुरी दुनिया के जो भी मौजू हो सकता है जो भी टाइटल हो सकता है उसको अपने अंदर समेट लेती है और हर खिसम के ख्यालात को पेश कर, हर खिसम के विचार को हर खिसम के विउस को पेश करने की सलाइयत रखती है लेकिन प्रॉपगंडा को घजल बरदाश नहीं करती और जो सक्त अलपाज है जो सकील अलपाज है उनको भी घजल बरदाश नहीं करती चाहे वो फिर कितना ही बड़ा शायर उस तरह का शेर क्यों न कहे वो मखबूल नहीं हो सकता वो खटकता ही है किसी तरह देखिए मजरु सुल्तान पुरी का शेर लाल फरेरा किसने कहा इस धर्ती पे लहराने न पाए लाल फरेरा किसने कहा इस धर्ती पे लहराने न पाए ये भी है हिटलर का चेला मार ले साथी जाने न पाए तो अगर्चे के गजल जो है शेर गजल का है ये शेर लेकिन गजल ऐसे सखील अशार हजब नहीं कर सकती हर जमाने में गजल के साथ नए नए तजरुबात जो होते रहे हैं और ये सिलसला आज भी जारी है और गजल का सफर जो है जारी है अब हम गजल के सफर पर एक नजर दालते हैं ये गजल का सफर गजल की इत्ते दक खासी हुई और इसकी तरखी इस तरह से होती रही और ये तरखी करते करते कि यहां तक कैसे पहुची सबसे पहले जो नाम हमें अर्दू घजल के शायर का मिलता है वो है साथ सल्मान, मसूद साथ सल्मान लेकिन मसूद साथ सल्मान का कोई भी कलाम आज तक दस्कियाब नहीं हुआ है इसलिए हम मसूद साथ सल्मान को अर्दू का पहला शायर या घजल का घजल का पहला शायर नहीं तसलीम कर सकते, नहीं मान सकते हाँ, अलबता अमीर खुसरों के यहां हमें घजल की जलत नजर आती है लेकिन घजल सिप सुकत के हैसिया से बाज़ा पता जो है, अमीर खुसरों के यहां नजर नहीं आती, कुछ-कुछ अशायर नजर आते हैं जैसे गोरी सोई सेच पर मुखपर डाले केस चल खुसरों घर अपने रैन भईी चौधेस ये जो शेर है हजरत निजामित इन ओलिया दिलिगी की दर्गा में भी लगा हुआ है अमिर कुसरु का ये शेर देखिए कि जिहाले मिस्की मम्हुन तगाफल दोराए नैना बनाए बतियां के तावा हिजरा निदार में जा नकाहे लिहूं लगाए च्छतियां शबाने हिजरां दराज जोसल वो रोज वसलत चो उम्र कोता सफी पिया को जो मैं न देखूं तो कैसे काटू अंधे रिज़तियां तो अमीर खुसरों के पास गजल की धलक हमको नजर आती है लेकिन उनोंने गजल कहकर नहीं लिखा ये हलाके वो फार्सी शेरी रिवायत के परवर्दा थे फार्सी और हिंदी का एक हसीन इंतिजाज जो है इनके पास अमीर खुसरों की यहां मिलता है लेकिन हम अमीर खुसरों को अर्दू घुजल का पहला शायर नहीं कह सकते अब हम दकन की तरफ आते हैं शुमा लिखिन की तरफ से यानि दकन की तरफ दकन में अगर देखे तो दकन में हमें जो सल्तनते थी बहमनी सल्तनत और उसके बाद पांच जो है खुद मुफतार रियासते वजूद में आई तो उनके यहां पर जो पहला साहिब दिवान शायर है गोलपॉंडा के खुतुपशाही सल्तनत का सुल्तान महम्मद कुली खुतुपशाही उसके यहां नजन घजल के फॉम में हमको नजर आती है जो उसने अपनी ब्यारा प्यारियों उनके प्यारियों की तारीफ में जो नजमे लिखी है जो उनके सरापी की तारीफ की है उसमें हमें जो है फॉम मिलता है हलाके वो नजमे है घजल नहीं है लेकिन फिर भी घजल का कहीं न कहीं फॉम उसमें आ जाता है इसके अलावा मुला वजवी बहरी नुसरती के यहां पर भी जगवासी के यहां पर हाश्मी बीजपूरी ये लोगों के पास जो है गजल का फॉर्म नजर आता है असल में रेखता एक है रेख जिसको गिरी पड़ी जबान कहा जाता था ये हिंदी से मतासिर भी होकर लिखा गया था और इसमें जो इजहार है इजहार इश्ख फीमेल की तरफ से खुता था तो इसको रेखता कहते हैं गजल को सबसे पहले रहसेति सिंफ सुछन के पेश करने वाले का नाम है अवजल अब्याबानि अश्रभ वियाबानी निजाम शाही दौर का एक शायर था उन्होंने बहुत सारी मसनवियात लिखे उनकी एक बहुत मशूर नाजम है मसनवी है नौसरहार नौसरहार उनकी बड़ी मगबूल मसनवी रही ही है और एक मसनवी है हम्देबारी हम्देबारी में अश्रभ वियाबानी ने गजल को इंटर्डियूस किया है गजल की तारीफ बयान की है यानि उन्होंने लिखा है गजल को गजल नाम दिया है और ये पहला मौका था कि किसी ने गजल का नाम दिया उसे गजल कहा उर्दू के लिए और खाफिया क्या है रदीफ क्या है उस मखता क्या है और बैतुल गजल क्या है उससे उसका जिक्र किया उससे बहस की है तो बहसियत सिल्फ सुखन गजल को सबसे पहले अश्रफ बिया बादी ने इंट्रिड्यूस किया हलाकि उन्होंने तो गजल नहीं लिची उसके बाद ही निजाम शाही दौर का ही एक शायर आता है हाजा मुहम्द देहदार पानी हाजा मुहम्द देहदार पानी के यहां पर गजल गजल बहसियत सिल्फ सुखन हमको नजर आती है हाजा मुहम्द देहदार पानी शीरास से पहले विजपूर आए और तिर उसके बाद निजाम शाही हुकुमत के तहर एमद नगर में आए और एमद नगर में आकर उन्होंने सबसे पहले गजल कही वो फार्सी शेरी र पास का इस्तेबाल किया ये बहुति इत्दाईी ये बहुत ही प्लिमरी पिरेट था घजल का १ाजा मुहम्द देहदार पानी के बाद जो एक बड़ा शाहर हमको घजल का नजर आता है खालिस घजल का शाहर वो है हसन छौखी है यह वही हसन छौखी है जिसकी रיהलर देह औरंगाबादी ने आगे बढ़ाया तो घजल पूरी अपनी आब उताब के साथ पूरे अपनी फनी लावाजमात के साथ और पूरी चाबुग दस्ती के साथ सबसे पहले जो घजल हमें मिलती है वो हसन शौकी के यहां मिलती है हसन शौकी का जिकर जो है खाजा मुहमद देहदार पानी और हसन शौकी का जिकर जो है डॉक्टर जमील जालबी दे किया है जाफर जो है उन्होंने किया है और फरिश्टा की यहां पे पी उनका जिकर मिलता है तो इस तरह से किताबों में और हसन शुकी तो जमील जालेमे ने संगे मील कहा है यले माइल्ड इस्टोन कहा है और उसी रिवायत को वली और अगबादी ने आगे बढ़ाया है अब दकन वली के का दोर आया तो वली को हकीकी मानों में घजल का बावा आदम कहा गया है वली ने गजल के गेसु सवारे और गजल को उस मखाम तक पहुँचा दिया जहां पर जहे गजल अर्दू में लिखने का एक रिवाज हुआ वली से खबल सिर्फ हुसन और जमाल नाज और अदा और रंग ररलिया और खारिजी पहली तक गजल महदूद थी वली ने उसमें जहे पहले किसी गेहरे तज्रूब, एहसास यह एघात और काईनात के शौगल की कारफरमाई नही थी वली ने उसमें जिंदगी के रनर रन तज्रूबाद, तनवों और दाखियत को समो कर गजल के दारे में पूरी दुनिया के काईनात को समेट लिया वली का ये कमाल है कि उनोंने शायरी के जो फॉर्म और साचे जो है ढाले हैं वो आज तक मौजुद है और गजल के सास पर जो नगमे उनोंनों छेड़े है दुनिया गजल में आज तक उसकी बाज्याफ सुनाई देती है यहां तक के जो है वली एकबाल तक के उनके असरात नजर आते है वली ने अपनी शायरी में ना सिर्फ फरसी जमीने अपना ही बलके फरसी तराकी फरसी तच्जबेहात फरसी बंदिशे परसी इस्तिाराद फरसी खापिया फरसी तलमीहात वग하र। गारा का इस्तेमाल किये और कभी कभी अलफाज भी फार्सी के लाए यहां ऐसा भी किया कि एक मिसरा फार्सी का और एक मिसरा उर्दू का भी रखा और जो है गजल को इसमे आला पाई की उन्होंने शायरी पेश की गजल का बावा आदम गली को इसलिए कहा जाता है कि शुमाली हिन के शुरा ने यानि यहां से गजल का बाजाबता आगाज हुआ यह तो हुई दकन की बात लेकिन अगर शुमाली हिन में उस वक्त कोई गजल नहीं लिखी जाती थी लोग गजल से नावाखिप थे वो फार्सी में शायरी करते थे उर्दू में भी शायरी नहीं होती थी उर्दू जबान में भी शायरी नहीं होती थी बलके फार्सी जबान में शायरी होती थी लेकिन दकन में वली ने जो गजले कही उसके बात से शुमाली हिन्द में घजल कहने का भीवाज हुआ दकन में गली के बाद जिस शायर का नाम लिया जाता है वो है सिराज और अगबादी सिराज और अगबादी तस्वफ के शायर थे गो के उन्होंने तस्वफ का एहतेमाम नहीं किया लेकिन उन्होंने तस्वफ को बरता है उन्होंने अल्ला, बंदे और रूह को समझने की कोशिश की है और अपने कलाम में तस्वफ को जो है पेश किया है तस्वफ का फ्लो, तस्वफ का जो बहाओ सिराज की यहां मिलता है उतना फार्सी के किसी शायर के पास भी नहीं मिलता तो मुतसुवाना शायरी जो है सिराज का तुर्रे इम्तियाज है अब्दुलकादर सरवरी का कहना है कि बहुत कम ऐसा हुआ है कि कोई तखलीख, कोई तस्नीद शायर से ज्यादा मगबूल हुई हो सिराज की खजल बहुत ज्यादा मगबूल हुई है ये कहा जाए कि अर्दु की दस घजलो को सेलेक्ट किया जाए दस टॉप की घजलो को, दस बहतरीन घजलो को अगर इंतिकाप किया जाए, सेलेक किया जाए तो उसमें से एक घजल सिराज की जरूर होगी वो दूसरे नमबर पर या तीसरे नमबर पर होगी और वो घजल है खबरे तहयूरे इश्ग सुन ना जुनू रहा ना परी रही ना तो तू रहा ना तो मैं रहा जो रही सो बेखबरी रही और शह बेखुदी ने अता किया मुझे अब लिबास ब्रहनगी ना खेरत की बख्या गरी रही ना जुनू की पर्दा दरी रही तो सिराज औरंगबादी के आते आते जबान पूरी तरह मंज चुकी थी सिराज वली अपने आपको वली का जानशिन समझते थे कहते हैं कि हमने तुजबिन सिराज बाद वली हमने तुजबिन सिराज बादवली कोई साहब सुखन नहीं देखा दो रंगी खूब नहीं यक रंग हो जा सरासा मूम हो या संग हो जा सरापा मूम हो या संग हो जा अबस इन शहरियों में वक्त हम अपना किये जाए अबस इन शहरियों में वक्त अपना हम किये जाए जाए किसी मजनू की सोहबत बैट दीवाने हुए होते देखा है जिसने यार के रुखसार की तरफ हर्गिस नजावे सेर को गुलजार की तरफ और जबान अर्दू जबान का जो मियार है अर्दू जबान का जो स्टैंडर्ड है अगर वो देखना है तो वो सिराज की जबान को देखा जा सकता है सिराज तक आते आते जमान पूरी तरह से मंच कर साफ हो गई थी और एक मियारी शकल उसने हासिल कर ली थी यहां पर ये बात का भी बताना में जरूरी समझता हो कि वली और अरणगा बादी ने जो शायरी की और जब उनका दीपान दहली पहुँचा तो वली का खुप शोरत हुई फखीर जो है वली की घजले गाने लगे खवाली खवाल वली की घजले सुनाने लगे गली कुचों में गजल वली की गजले कही जाने लगी जब तक वहां के शायर फारसी में शायरी करते थे वो अर्दू को गिरी पड़ी जबान कहते थे वो ये समझते थे के अर्दू शायरी का बार नहीं उठा सकती शायरी का बोज नहीं उठा सकती अर्दू इतने बलंद और उंचे ख्यालात को बरदाश नहीं कर सकती और वो फार्सी में अपना कलाम पेश करते थे लेकिन जब उनका कोई शाहकार उनकी जिंदगी का कोई एक जो उन्होंने जिगर देकर शाहकार तकलिख किया है वो जब इरानी शोरा के सामने फार्सी शोरा के सामने रखा जाता तो वो उसे हिखारत की नजर से देखते जाहर है कि फार्सी की एक तवाना एक रिच जो है फेरिटेज है सर्माया है फार्सी वालों के पास सग्यों से सैख्रोसालों से बड़े-ब़ए शोरा साधी, हाफिज, प maple, प्रेदोसी, जामी, अन्वरी वगेरे बड़े-बड़े शोरा जो है महां पर है तो उनके सामने ये हिंदुस्टानी शोरा जिनकी मादरी जबान फारसी नहीं थी बलके उनकी मादरी जबान पुर्दू थी लेकिन वो फार्सी में शायरी कर रहे थे तो वो भला इरानी शोरा के सामने किस तरह रखी जाती अब जब रखी जाती तो उसको कोई मियार नहीं होता और वो उसे हिखारत की नजर से देखते थे वाकिया ये हुआ कि आहिस्ता हिंदूस्तानी शोरा जो फार्सी में शायरी करते थे वो इन्फेरिरिटी कॉम्पलेक्स में मुट्यला हो गए ऐसा से कमतरी में मुट्यला हो गए अब वो ये सोचने लगे कि हम किस तरह से दिल जमाई के साथ नाम कमा सकते है अपनी जबान में अपना कुछ कर सकते हैं लेकिन वो फार्सी को छोड़ नहीं सकते थे इसलिए कि फार्सी उनकी उनको लट थी और लट इनसान छोड़ नहीं सकता तो वो फार्सी भी चाहते थे लेकिन अपनी जबान में भी कुछ काम करना चाहते थे और वो इसी दो राये पे थे और वक्त का एक बहुत बड़ा तखाज़ा था कि कुछ ऐसा काम हो जिसमें फार्सी भी हो और वो अर्दू में भी हो और वक्त के एक बहुत बड़े तखाज़े को वली औरंगाबादी ने पूरा किया जब शुमाली हिंद के शौरा के सामने वली का कलाम गया तो उन्होंने देखा कि ये शक्त तो अर्दू जबान में आला पाई की शायरी कर रहा है ऐसे ऐसे मजामीन ऐसे ऐसी सरापा निगारी उन्होंने बादे है कि ये तो वाक्री एक उम्दा शायरी है तो फिर वो लोग जीवान वली का दिल्ली पहुँचा और फिर खुद भी वली दहली पहुँचे और फिर महाँ पर जो है मुतासिर हो गए और उन्होंने वली को अपने सामने आइडियल माना वली को नमुना रखा और वली की घजलों पर घजले लिकने लगे हातिम, खाइम, मजमून, यकरंग, शाकरनाजी ये वो शोराए तहली थे जिनों ने वली की घजलों को सामने रखकर घजले लिखी तो इस तरह से उर्दू शायरी का शुमाली हिंद में भी आखास गुआ और फिर उन यहां नशोनुमा पाने लगी और शुमाली हिंद की हवा उसे बहुत साथगार रही लेकिन वली के बाद जो है यहां की शुरा इहां गोई में मुब्तिला हो गए यानि मैंने आप चुआ भी बताया था कि दो ऐस्या लवज इस्तेमाल किया जाए शेर में जिसके दो मानी हो एक मानी खरीब और एक मैं के यानि डबल मीनिंग शेर की जो रू है वो मजरू हुई और ज्यादातर जो है लिबास को देखा जाने लगा और शेर जो है जिन्सियत की तरफ आ गया सतायत उसमें आ गई और शेर मियारी नहीं रहा हलाकि ये भी एक पन था जैसा मैंने कहा कि एहां गोई एक बड़ा फन था और इसको बड़े जाने जाना मीर सौदा ने एक अलग रिवायत को जो है पेश किया अब चूंके मीर सौदा और दर्द का ये जमाना आ गया ये दोर में देहली में इंतिशार था मराठों के हमले हो रहे थी एमद शा अबड़ाली से खोन रेजी हो रही थी और अमन का माहल नहीं था दिली ब ऐसे माहल में वहां की शौदा के पास हकीकत आगई यासियत आगई और खुनुतियत एक खिस्म की खस्तगी और उनके पास जो है शौदा में हमको मिलती है और ये शौदा जो है मीर तखी मीर मीर तखी मीर के पास जो है हमको वो दर्द वो खुनुतियत वो खश्की हमें नजर आती है और मीर का दर्द यानि मीर ने अपनी आप बीती को जग बीती बना कर पेश किया मीर कहते है बड़े सलीखे से मेरी निवी महबबत में तमाम उम्र मैं नाकामियों से काम लिया तो मीर के पास जो है और ये जो तीन शायर है मीर, सौदा और दर्द आगे ये तीन शौरा के ही जो है रंड में लोग शायरी करने लगे, ये दो तीन उसलो, ये तीन रवायत खायम हो गई, मीर का जो डर्द आप जिसमें एक खिस्म का दर्द, एक खिस्म की जो है सोजो बुदास मीर की शायरी में पाया जाता है मीर के बाद जो सौदा है सौदा एक बड़े शायर थे उनके पास आवरुद की शायरी है उनके पास जो है शांदार अलफास और उनका उसलूब जो है वो आला खिस्म का है इसलिए वो खसीदे के सबसे बड़े शायर माने गए है मीर और सौदा को समझने के लिए एक शेर यहाँ पर मैं पेश करता हूँ कि मीर का एक शेर है कि सिरहाने मीर के आहिस्त बोलो सिरहाने मीर के आहिस्त बोलो अभी टूक रोते रोते सो गया है यानि मीर के सर के पास आहिस्त बोलो अभी विचारा रोते रोते सो गया उसी शेर को सौदा कैसा कहते है कि देखिए कि सौदा के जो बाले पे गया शोर खयामत सौदा के जो बाले पे गया शोर खयामत खुदा में अदब बोले अभी आख लगी है जानि यहां पर एक पूरा इमेजनेरी बन रही है कि कुछ लोग जो है वो सौधा से मिले गए है महल के पास लेकिन महल पे पूरी सेक्रेटी है और उनों ने गेट पर ही लोगों को वफ को रोग दिया है और कह रहे हैं कि आप अभी नहीं मिल सकते इसलिए कि वो आराम फर्मा रहे हैं सौधा के जो बाले पर गया शोर्य प्यामत खुदा में अदब बोले अभी आख लगी है और सिरानी मीर के आहिस्ता बोलो अभी टुक रोते रोते सो गया है तो साधगी मीर के पास है जबके जो है सौधा के पास जो है शोकत अलफास का इस्तिमाल हुआ मीर दर जो है एक सौधाना शाइरी को पेश करते थे सौधाना खिस्म उनके पास पाई जाती है और उनोंने तस्वफ के मजामीन को बहुत उम्दगी से बादा है कि जिन्दगी से पेश किया है इसके बाद का जो दौर आता है ये गोल्डन पीरेड है उर्दू शाइरी के लिए नीर, सौधा और दर्द का ये गोल्डन पीरेड है इसके बाद जो दौर आता है वो लखनों की तरफ हम से ले जाते है अब लखनों का इससे अपोजिट मामला है लखनों में जो है दरबार था वहाँ पर किसी खिसम का इंतिशार या बर्बादी नहीं थी वहाँ पर किसी खिसम का खल्पिशार नहीं था सुकून था दौलत की फरावानी थी बहुत ज़्यादा दौलत मन लोग थे इसलिए आशो इशरत थी वहाँ पर तो वहाँ पर निशात का तो जो हमने देखे थे एक दाखलियत और दूसरा देखे थे खारीजियत तो दिल्ली की शायरी में जो है वो दाखलियत है और लखनों की शायरी में खारीजियत है लगनों वालों ने जो सनते हैं जो आर्ट ओफ घजल है उस पर ज्यादा तवज्जे दी जब ख्याल के मुदाद दाटा के मुखाबले में उन्हों ने उन चीजों को ज्यादा फन को ज्यादा एहमियत दी और इस तरह से हम देखते हैं इन शोरा में जो है लकनवी शोरा में इन्शा उल्लहा इन्शा शेख खलंदर बख जुरत गुलाम अली हमदानी मुसफी शेख इमाम बख नासिख और खाजा हैदर अली आतिश का नाम हमारे सामने आता है इनके पास लेकिन इनके पास चुझे वो होने की वज़े से सतायत हो पी है लेकिन मैंने जिन शोरा का नाम लिया है उसमें से वो सतायत नहीं है बलके उन्होंने कहीं कहीं खयाल को भी मलूजे खातिय रखा है और खयाल भी बलंड से बलंड पेश करने की कोशिश की है जैसा के आतिश का देखे कि ये आरजू थी तुझे गुल के रूबरू करते हम और गुल-गुले बेताब गुश्तगू करते तो इस तरह से जो है लकनों और दिल्ली के दो दबिस्तान होंगे सुरी दबिस्ताने लगनो और दबिस्ताने देहली जुरत को देखे कि जुरत के पास जो है ज्यादा गहराई नहीं है किसे खिसम की बलके चुमा चाटी वाली उन्होंने मीर ने जैसा कहा कि चुमा चाटी वाली शायरी जो है उन्होंने की है इसमें लगनों के शोरा की जो पूरत के हुसन का भरपूर इजहार मिलता है। इन्होंने औरत के सरापा को पूरे हुसन को जो है पेश किया है। आतिश को लखनों को नुमाइंदा शायर कहा जाता है। दर्चे बाला शोरा के अलावा लतनवी शोरा में अमानत रिंद और रश्ख वगरे के घजले पे खारे खदर है। मीर तकिम मीर रफी सौदा और खाजा मीर दर्द के बाद पहली में एक दौर आता है जो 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 शेक मुम्मद इबराहीं जो खालिब और मूमिन का दौर है। जोख जो है एक बादेशाय वक्त के उस्ताद थे बाहदुर शब्र के उस्ताद थे और उस एहद में नाखी दिन अदब ने उन्हें नुमाइंदा शायर बताया है जोख की मौजूदगी में गालिब का चराफ जो है नजल सका जोख एक आलिम थे और बहुत सारी उल्म के माहर थे जबानों बयान के अस्दार और रमूस को से बहुत कमाहू बहुत अच्छी तरिखे से वो वाकिव थे अलफास को मामूली फर्क के साथ इस्तिमाल करना पर उनका मलका था साथ ही मजामिन के नुद्रत में भी अपना एक इंत्याजी मखाम रखते थे उनकी शायरी खुशगवार शायरी है हकीम मूमिन खा मूमिन अर्दू के सफ़े अवल के शायर शायरा में शुमार किये जाते है वो जिस दोर में शायरी कर रहे थे उसी दोर में जौख और गालिप भी शायरी कर रहे थे इन दो बड़े शायरों की मौजूदगी में मौमिन और उनका फंद दब गए और वो शौरत जो मौमिन को मिलना चाहिए थी वो मौमिन को नसीब नहीं हुई है लेकिन मौमिन ने शायरी में तखयूल से ज़्यादा मुशायदे और तज्रूबे से काम लिया है इश्ख और मौबत के महदूद मोजू में अपनी जिद्दत अदा और नुक्ता आफरीनी को वुसत देकर उसमें वुसत पैदा की है किसी दूसरे के हाँ इतनी वुसत नजर नहीं आती उनकी शायरी में तख़ूल पाया जाता है इश्ख मजाजी मौमला बंदी का सिलसिला होता हुआ खलंदर बंग जुरत जिस पूचे में खदम रखा था अपनी किल्म इल्मी के वज़ज़ से खुल गए इसमें मीर तखी मीर ने इनकी शायरी को चुम्मा चाटी की शायरी कहा था इसके बरक्स मौमिन ने वही खुसूसियत जो जुरत की थी उसको अपनाया लेकिन वो चुम्मा चाटी वाली शायरी नहीं रहे उन्होंने उसको तहम्मल के साथ वो हद से तजावज नहीं कहे गए अब इसके बाद गालिब का नंबर आता है और गालिब से तो सब वाकित है कि गालिब के पास जिद्दत थी फलस्फ़ा था वो बने बनाए हुए रास्टे पर चलना पसंद नहीं करते थे दूसरों के बनाए हुए रास्टे पर चलना उन्हें गवारा नहीं था वो अपनी राह खुद बियान करते थे इसी तरह जिस तरह उन्होंने नसर में भी मक्तूब में एक अपनी इंकराबिया खाएंगी तो शायरी में भी उन्होंने अपनी राह जिद्दत मतायन की और इस तरह के ख्यालाद इस तरह के तजाद तजादाद उन्होंने पेश किये हैं कि उन्होंने जो कुछ भी जिस चीज़ पर भी जो है रिवायत की महर थी जिस शेरी रिवायत की महर लगी थी जिस चीज़ पर उस पर गालिब ने तखलीकियत की महर लगा दी और ये जो है एक कमाल है गालिब का और गालिब ने गजल को उस मकाम तक पहुँचा दिया जहां पर दूसरे नहीं जा सकते थे जानी कि उन्होंने गजल का पुरा खातेमा कर दिया 200 साला जो रिवायत आ रही थी अमीर कुसरों से लेकर गालिब तक उन्होंने उसको यक्सर खत्म करके एक अपना नाम बलंदी तक इतनी बलंदी पर पहुचा दिया जहां कोई दूसरा शायर अब कोई नई बात कहने के खाबिल नहीं रहा यहां उन्होंने घजल का यानी पुरा बूरिया विस्तर लपेट के घजल के इमकानात जो घजल में कुछ कहने की गुझाइश ची उसको खत्म कर दिया और इतनी बलंदी तक लेके चले गए और गालिब के बाद जो है खाजा अलताफ हुसेन हाली ने घजल पर एतिराजाद किये और घजल का एक जो है सुनहरा जो दौर था वो खत्म होने लगा और उस पर एतिराजाद किये कलीम अदिन एमद ने इसे काफिर सिन्फ नीम वहशी सिन्फ सुफन कहा तो जतर उल्ला खान ने इसको गर्दन जदनी करने का गर्दन से उड़ा देने का किसी ने महभूब की मोहम कमर कहा इसे तो इस तरह हाली के बाद एक सिलसिला चल पड़ा और इस सिलसिले में लोग ज चार शायर ऐसे उबरे जिनोंने घजल को दोबारा जिन्दगी दी वो चार शोरा में थे हसरत मोहानी जिगर मुरादाबादी और यास यगाना चंगेजी और फानी बदा यूनी ये चार शोरा ऐसे थे जिनोंने घजल को दोबारा जिन्दगी दी यूँ दिल में किसी के जिगर मुरादवाजी दिल में किसी के राह किये जा रहा हूँ मैं दिल में किसी के राह किये जा रहा हूँ मैं कितना हसी गुनाह किये जा रहा हूँ मैं गुल्शन परस्त हूँ मुझे गुल्ही नहीं अजीज गुल्शन परस्थ हूँ मुझे गुल्ही नहीं अजीज काटों से भी निवाह किये जा रहा हूँ मैं और यू जिन्दगी गुजार रहा हूँ तेरे बगैर यू जिन्दगी गुजार रहा हूँ तेरे बगैर जैसे कोई गुनाह किये जा रहा हूँ मैं इसी तरह जो है फानी वदा यूनी ही है कि हर नफस उम्रे गुजिश्टा की मैयत फानी हर नफस उम्रे गुजिश्टा की है मैयत फानी जिंदगी नाम है मरमर के जिये जाने का और एक मौम्मा है समझने का ना समझाने का जिंदगी का है को है फेल है दीवाने का तो इस तरह स फानी को यासित का इमाम कहा जाता है जबके जिगर औरोवादी रोमानी और शायर है यास यागाना चंगे नहीं मुझे दिल की खता पर यास शर्माना नहीं आता पराया नाम पराया जुल्म अपने नाम लिखवाना नहीं आता तो इस तरह हस्रत महानी चुपके चुपके रा वक्ते रुफसत मुझको अलवीदा कहने के लिए वो तेरा सूखे लबो का ठर ठराना याद है और दो पहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए वो तेरा कोठे पे नंगे पाउं आना याद है तो इन्हें जो है अश्कास अर्बा कहते हैं ये गजल के चार शायर है इन्हों ने गजल को थामा एक गालिम ने इतनी बलंदी तक उसको पहुँचा दिया था लेकिन फिर भी ये लोगों ने कहीं न कहीं कोई न कोई रह अपने लिए भी निकाली अपनी इंफिरादियत और आया तरकी पसंद तहरीक के मखसद से घजल मेल नहीं काती थी तरकी पसंदों ने भी इसको इसकी रिज़ा ख्याली की वज़ा से ना पसंद किया लेकिन ये भी एक हकीकत है कि तरकी पसंद तहरीक नहीं ने इसको रिवायत को थामा भी है जिस शायर ने भी घजल की मु भी तरफ्की पसंद शायर थे लेकिन उनोंने तरफ्की पसंद तहरीक से मुतासिर होकर एक भी जो है घजल नहीं हैं उनकी सब घजले जो है रिवायती अंदाज में हमको मिलती है तरफ्की पसंद शोरा में मजाज लगनवी वैज अहमत फैस फिराव गोरकपूरी वहारे जा जाफर, अली सरदार जाफरी वगयरा के नाम हमको मिलते हैं नासर काजमी, खली अल्यूलर रह्मान आजमी, मजरू सुल्तान पूरी का जो नाम मिलता है और इस तरफ्की पसंद तहरीक ने भी फिर घजल को अपनाया और फैस के पास तो बहुत अच्छी च्छी घजले हमें मिलती है, घजल का आज भी हमारे शौरा घजल की जल्फ सवारने में लगे हैं और हालात के तखाजों के मताबख घजल को पूरा कर रहे हर शायर अपना रंग जमाने के लिए नए रास्ते तलाश कर रहा है, नए मजामीन की तलाश का सिल्चिला जारी है, इसलिए के घजल क कोई मौज़ नहीं छोड़ा है, लेकिन जदीशायर अपने मौज़वात की तलाश करते हैं और ऐसे अशार पेश करते हैं, जो आज के हालात के मताबख हो, और आज की असरी हिस्सियत को पेश कर रहे हो, और आज के तखाजों को मुकमल कर रहे हो, नासर काजमी को शेर है, क कुछ यादगारे, शेहरे, सितमगर ही ले चलें, आएं हैं इस गली में, तो पत्थर ही ले चलें, डॉक्टर बशीर बदर कहते हैं कि कोई हाद भी न मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से, यह नए मिज़ाज का शेहर है, यहां फासले से मिला करो, मुनवर राना कहते हैं कि सो जाते हैं फुटपात पे अगबार बिचा कर, सो जाते हैं फुटपात पे अगबार बिचा कर, मजदूर कभी मीन की गोली नहीं खाते हैं, डॉक्टर बशीर बदर कहीं शेयर देखिए, कि लोग तूट जाते हैं एक घर बनाने में, तुम तरस नहीं खाते हैं, बस्त चला जाता है पानी से मकानों पर कैसे लिखा जाता है और पिर साहर नुद्यार भी कहते है कि कल और आएंगे नगमों की खिलती कलिया चुनने वाले कल और आएंगे नगमों की खिलती कलिया चुनने वाले मुझसे बहतर कहने वाले तुमसे बहतर सुनने वाले गजल का ये सतर जारी है और आएंड़ भी जारी रहेगा आपने सुना आपका बहुत बहुत शुक्रिया और सिंदुजन एकडमी के जो जिम्मदारान हैं मैं उनका भी बेहत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे ये औसर परहम किया ये मौख़ परहम किया और तमाम का तमाम हाजरें जो आनलाइन इसमें जुड़े हैं और जो बाद में इसको देखने वाले हैं मैं सभी का शुक्रिया अदा करता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया